Hello students, welcome to the official channel of the Dhronas. आज हम लोग बहुत ही इंटरेस्टिंग एक टॉपिक लेकर आए हैं। देखिए ह्यूमन ब्लड। आज हम ह्यूमन ह्यूमन ब्लड का पार्ट वन करेंगे, जो कि ब्लड्स और ब्लड्स के कंपोनेंट्स जो हैं वो आज हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो ब्लड्स और ब्लड तो पता है हमारा क्या है, ब्लड है जो सर्कुलेटरी जो फ्लूइड है, जो हम हमारे हार्ट से हार्ट से लेके पूरे बॉडी में जो सर्कुलेशन होता है फ्लूइड का, that is blood, ठीक है। तो ब्लड के बारे में आज हम डिटेल्स में पढ़ेंगे। तो ब्लड का जो फर्स्ट है वो है total weight of human body का सेवन परसेंट हमारा बॉडी में ब्लड रहता है। Total weight of human body, ठीक है, टोटल वेट ऑफ ह्यूमन, आपका जितना वेट है, आपका अगर फोर्टी के जी हुआ तो फोर्टी के जी का सेवन परसेंट कर लीजिए, जो होगा that is the blood, ठीक है, total weight of the human body इसका सेवन परसेंट। अच्छा, इसका बाद क्या है, ये जो क्वेश्चन बहुत आता है, ये वाले पॉइंट से क्वेश्चन बहुत आता है कि हमारा ब्लड का जो पीएच वैल्यू है वो क्या है, that is seven point four. हमारा ब्लड का जो पीएच वैल्यू है that is seven point four, ठीक है। और क्या है, हमारे ह्यूमन बॉडी में जो एवरेज लीटर ऑफ ब्लड है that is five to six litres of blood, ठीक है, five to six litres of blood हमारे पूरे ह्यूमन बॉडी में रहता है। और पीएच वैल्यू ब्लड का होता है सेवन पॉइंट फोर। ये तीन पॉइंट आपको आ, समझ में आ गया होगा, बहुत ही सिंपल पॉइंट है, आपको बस याद रखना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा, सेवन पॉइंट फोर मतलब इसका मतलब आपको समझ में आ रहा है ये आ, बेसिक है, समझ में आ गया, बेसिक की तरफ जा रहा है, क्योंकि सेवन से हमको पता है सेवन से अगर ऊपर की तरफ जा रहा है तो that is base. Seven point four है मतलब कि बेस की तरफ जा रहा है पर पूरा नहीं गया है, थोड़ा सा बेसिक है, ठीक है। अच्छा, क्वेश्चन नंबर वन फर्स्ट चले जाते हैं, कुछ क्वेश्चंस देखते हैं कि ये सारे क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, ये सारे क्वेश्चन से आए हैं एग्जाम में और आने के चांसेस इन फ्यूचर्स भी हैं, ठीक है। तो देख लेते हैं ये क्वेश्चंस को। फर्स्ट देखिए, blood fails to clot while flowing in the blood vessels because of the presence of. Blood clot नहीं होता है, ब्लड क्लॉट हो जाएगा हमारे बॉडी में, अगर ब्लड क्लॉटिंग स्टार्ट हो गया तो हम क्या होगा, हमारा बॉडी में अगर ब्लड क्लॉटिंग नॉर्मली स्टार्ट हो गया, अगर कट गया है कहीं वहां सब पर ब्लड क्लॉटिंग हो तो ठीक है, और अगर कहीं कटा नहीं है, नॉर्मली हमारे बॉडी में ब्लड क्लॉट हो जा रहा है, that is a serious issue, that is a very fatal issue, ठीक है। तो वो नहीं होना चाहिए, वो अगर नहीं होना चाहिए तो that what prevents to blood from clotting is heparin, ठीक है। हेपरिन ब्लड क्लॉटिंग से जो प्रिवेंट करता है वो है हेपरिन, ठीक है। Blood fails to clot because of the presence of heparin, समझ में आ गया ये वाला पॉइंट। अच्छा, यहाँ पर देखिए हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन का क्या मतलब है, हीमोग्लोबिन का क्या मतलब है, हमारे हमारे पूरे ब्लड में तीन कंपोनेंट्स रहते हैं, है ना, तीन कंपोनेंट्स रहते हैं। एक क्या होते हैं, आरबीसी, दूसरा है डब्ल्यूबीसी, मेनली तीन कंपोनेंट्स है डब्ल्यूबीसी, और तीसरा है प्लेटलेट्स, ठीक है, ये तो हमें पहले से ही पता है प्लेटलेट्स। आरबीसी में जो रहता है ये रेड कलर का होता है, इसलिए रेड ब्लड सेल्स इसको कहते हैं। ये वाइट कलर का होता है, that is, uh, we call it white blood cells, ठीक है। तो रेड ब्लड सेल्स में रेड ब्लड क्यों होता है? Because of the presence of haemoglobin. तो अगर क्वेश्चन ऐसा आ गया कि रेड ब्लड सेल्स का कलर रेड क्यों है, because of the presence of haemoglobin. तो हीमोग्लोबिन को अगर हम, हीमोग्लोबिन को अगर हम इसको थोड़ा सा टर्म को अगर हम तोड़ देते हैं, हमें पता है कि हम सारे biology के टर्म्स को तोड़ तोड़ कर पढ़ते हैं ताकि हमारा टर्म्स याद रहे। तो अगर इसको तोड़ेंगे तो हमें क्या मिलेगा, haem and globin, haem and globin. तो देखिए हीम जो होता है, समझ में आ रहा है आपको कि हेमाटाइट, आपने पढ़ा है ना हेमाटाइट और, हाँ, तो हेमाटाइट या हीम ये कहाँ, इसका मतलब क्या है, ऑब्वियसली इसमें क्या है, आयरन है, ठीक है ना, आयरन है। तो जो हीमोग्लोबिन का जो हीम है दैट इज आयरन। और आपको पता है कि आयरन का कलर क्या होता है, रेड होता है ऑब्वियसली। तो because of the presence of iron, हमारे देखा है ना पानी में जब आयरन जम जाता है तो कैसा होता है, रेड कलर का हो जाता है ना। तो because of the presence of iron in haemoglobin, haemoglobin का कलर रेड रहता है, ठीक है। तो ग्लोबिन क्या होता है, globin is a protein, globin is a protein, ठीक है, globin is a protein. Haem क्या है, मिनरल है, आयरन है, और ग्लोबिन क्या है, प्रोटीन है। समझ में आ गया? ये कॉन्जू, इसको बोलते हैं ना कॉन्जुगस प्रोटीन बोलते हैं, कॉन्जुगस प्रोटीन, क्योंकि इसमें क्या है, पूरा प्रोटीन नहीं है, इसमें प्रोटीन प्लस मिनरल है, इसीलिए इसको बोलते हैं कॉन्जुगस प्रोटीन, ठीक है, ये याद रखिएगा। तो ग्लोबिन यहाँ पर क्या है, तो क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है, तो which part of the haemoglobin is a protein, तो हम बोलेंगे कि globin, globin part is the protein, ठीक है, समझ में आ गया। अब क्वेश्चन नंबर टू में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टू में चलते हैं। Blood groups are discovered by, blood groups किसने डिस्कवर किया था? तो हम लोग को पता है लैंडस्टेनर, लैंडस्टेनर ने फर्स्ट ब्लड ग्रुप को डिस्कवर किया था। और ब्लड ग्रुप के बारे में हम पार्ट टू में पढ़ेंगे। आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि आपको पार्ट टू का जल्दी से जल्दी मिल जाए। इसके बाद वाला जो सेशन होगा इसका पार्ट टू रहेगा इसमें, तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए और इस वीडियो में लाइक कर दीजिए अगर पसंद आया तो, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। Question number three, question number three, normal human blood pressure. Normal human blood pressure क्या है? ये तो बहुत ही ज़्यादा इजी क्वेश्चन है और बहुत ही आ, एक कॉमन क्वेश्चन है जो कि एग्जामिनर्स लोग दे देते हैं कभी, क्योंकि ये सारे क्वेश्चंस क्या होते हैं ना, तो आपके कॉन्फिडेंस को बढ़ाता है, क्योंकि ये क्वेश्चन सबको पता है क्या होगा, वन ट्वेंटी बाई एटी सबको पता है, और ये आपके कॉन्फिडेंस को बढ़ा देगा कि आप एग्जाम क्लियर कर लोगे, पर आपको बाकी सारे क्वेश्चंस को भी इंपॉर्टेंस देना पड़ेगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, question number four, which among the following blood protein regulates the amount of water in plasma. मतलब कि प्लाज्मा में जो वाटर होता है, अच्छा प्लाज्मा क्या है, प्लाज्मा है ब्लड का part, it's a part of a blood जहाँ पर बाकी सारे चीज रहते हैं, that is RBC, WBC, platelets, ये सारे प्लाज्मा के अंदर रहते हैं। ठीक है, समझ में आ गया। तो ये प्लाज्मा में जो वाटर है इसको रेगुलेट कौन सा प्रोटीन करता है? तो ऑब्वियसली ब्लड में तो वाटर है ही, है ना, इसलिए तो ब्लड इज अ फ्लूइड। तो इसको रेगुलेट कौन करता है? इसको रेगुलेट करता है एल्ब्यूमिन प्रोटीन। एल्ब्यूमिन प्रोटीन इसको रेगुलेट करता है। समझ में आ गया। क्वेश्चन नंबर फाइव में चलते हैं। अच्छा, एक बार देख लीजिए कि हमारा जो बंगाली सेशन है, BENGALI VERSION में एक सुरक्षा बोल के एक हमारा WBP online में आया है। যারা বাংলায় এটা দেখছো, এই ক্লাসটা দেখছো, তারা দেখতেই পাচ্ছ যে ওয়েস্ট বেঙ্গল পুলিশের অনলাইন BENGALI VERSION-এর কোর্স এসছে, যার নাম হচ্ছে সুরক্ষা। আর এখানে তোমাদেরকে constable, lady constable, sub inspector, exercise, এক্সাইজের পুরো details, live class, recorded class, practices class और पीडीएफ নোটস, মক টেস্ট সব কিছু থাকবে। এখানে তোমরা জয়েন করে যাও। আর এই জয়েন করতে ডিটেলস জানতে তোমরা এই EduPoint অ্যাপ্লিকেশনকে ডাউনলোড করো। আর এখানে যে ফোন নাম্বারটা দেওয়া আছে, দেখবে প্রত্যেকটা পেজে একটা করে ফোন নাম্বার দেওয়া আছে, এই যে ফোন নাম্বারটা, এই ফোন নাম্বারটাতে তোমরা কল করে ডিটেলসটা জেনে নিতে পারো। ঠিক আছে, দেখো only price is eight ninety nine, the only price is eight ninety nine, very reasonable cost. যারা যারা অ্যাডমিশন হতে চাইছো, যারা যারা এই পরীক্ষাগুলো দেবে, কনস্টেবল, লেডি কনস্টেবল এই পরীক্ষাগুলো যারা দেবে আগামী কালে, তাহলে তোমরা রেজিস্টার করে নিতে পারো ফটাফট। আর এই কলে, এই নাম্বারে, এই নাম্বারে ফোন করে তোমরা ডিটেলসটা জেনে নিতে পারো। ঠিক আছে, তাহলে নেক্সট কোয়েশ্চেন আমরা চলে যাচ্ছি। আচ্ছা, blood plasma with which among the following removed is called serum. Blood plasma में अगर ब्लड प्लाज्मा में अगर इस चारों में से किसी को रिमूव कर दे, that becomes serum. Blood plasma से अगर हम इसको चारों में से किसी को रिमूव कर देते हैं तो वो सीरम बन जाएगा। तो वो कौन सा है, वो कौन सा चीज़ है जिसको रिमूव कर देने से ब्लड प्लाज्मा में वो सीरम बन जाएगा? This is fibrinogen. ठीक है, फिब्रिनोजेन को अगर हम ब्लड प्लाज्मा से रिमूव कर देंगे, ब्लड प्लाज्मा से अगर फिब्रिनोजेन को रिमूव कर देंगे तब हमारा क्या बन जाएगा, सीरम। ठीक है, ये याद रखिएगा। Question number five. Question number six देख लीजिए, in which organ, in which organ RBC are selectively destroyed recycled by macrophages. अच्छा, यहाँ पर जो चार देख रहे हैं ऑप्शन में ए बी सी डी, इसमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? देखिए ऑर्गेन, कौन से ऑर्गेन में आरबीसी जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है? ये चारों में से कौन से ऑर्गेन में रेड ब्लड सेल्स जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है, वो वहां पर जाके ख़त्म हो जाता है? तो हमें पता है, हमने ये क्वेश्चन बहुत बार किया है, स्प्लीन। ठीक है, स्प्लीन में जाके आरबीसी क्या होता है, डिस्ट्रॉय हो जाता है। ठीक है, डिस्ट्रॉय हो जाता है। और लीवर में क्या होता है, एम्ब्रायो का, एम्ब्रायो का लीवर में, लीवर में आरबीसी प्रोड्यूस्ड होता है, आरबीसी इज प्रोड्यूस्ड, लीवर में आरबीसी प्रोड्यूस्ड होता है। और क्या होता है, और एडल्ट में कहाँ होता है, एम्ब्रायो का लीवर में आरबीसी प्रोड्यूस्ड होता है। और एडल्ट का कहाँ होता है, एडल्ट का होता है, एडल्ट का होता है बोन मैरो, ठीक है, ये याद रखिएगा, दोनों को आप एक साथ ना करिएगा। स्प्लीन जो है वहाँ पर डिस्ट्रॉय होता है आरबीसी, और बोन मैरो में होता है, यहाँ पर प्रोड्यूस्ड होता है, प्रोड्यूस्ड इन बोन मैरो, ठीक है, एडल्ट का बोन मैरो में होता है और एम्ब्रायो का लीवर में होता है, ठीक है, प्रोडक्शन। अच्छा, नेक्स्ट चलते हैं, इसके लाइफ स्पैन को देख लेते हैं। एरिथ्रोसाइट के लाइफ स्पैन सबसे ज़्यादा है 20 डेज टू 120 डेज, और ल्यूकोसाइट्स का देखिए 5 टू 20 डेज, एंड थ्रोम्बोसाइट्स जो होते हैं platelets, this is platelets and this is RBC and this is WBC, ठीक है। आरबीसी का क्या है, 20 डेज टू 120 डेज सबसे ज़्यादा है, उसके बाद डब्ल्यूबीसी का है, उसके बाद प्लेटलेट्स का है 3 टू 5 डेज, ये याद रखिएगा, ठीक है। ये सारे से क्वेश्चंस आता है। अच्छा, नेक्स्ट देखिए, the count of white blood cells in the human body is approximately, इसका आंसर होगा क्वेश्चन ऑप्शन नंबर सी। इसको अगर बहुत जन को ये नहीं आता है तो आप देख लीजिए 5000 टू 10,000 और 0.007 मिलीमीटर, ठीक है। ये, ये जो है count of white blood cells है ह्यूमन बॉडी में, ठीक है। ह्यूमन बॉडी में count of white blood cells है पर माइक्रोलीटर ऑफ ब्लड, पर माइक्रोलीटर ऑफ ब्लड में कितना सारा व्हाइट ब्लड सेल्स रहता है, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन नंबर 7 का आंसर हो गया, ठीक है। नेक्स्ट देखिए question number 8, what are the main functions of blood. तो मेन फंक्शन ब्लड का क्या फंक्शंस है? ब्लड का फंक्शन है प्रोटेक्शन, ब्लड का फंक्शन है ट्रांसपोर्टेशन, रेगुलेशन, सभी तीनों ए बी सी तीनों, all the above, all the above is the functions of blood, ठीक है। All the above is the functions of blood. अच्छा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 9 देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर नाइन, 9 देख लीजिए, ल्यूकोपेनिया। ल्यूकोपेनिया क्या है? Abnormal decrease in white blood cells, ठीक है, is abnormal decrease in white blood cells. ये बहुत ही, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मतलब कि अगर वाइट ब्लड सेल्स अगर डिक्रीज हो जाए तो क्या हो जाएगा, हमारे बॉडी में जितने भी फाइटिंग, फाइटिंग करने की जो ख-, क्षमता है, फाइटिंग करने का जो, अ, हमारा कैपेबिलिटी है बॉडी का, that will decrease. Okay, leukopenia is decrease in the white blood cells, is a very abnormal thing and this is a very important question जो कि बहुत बार एग्जाम में आया है, ठीक है। और ल्यूकमिया, ल्यूकमिया का मतलब क्या होता है, इसके ऑपो-, इसके ऑपोजिट जो है ल्यूकमिया, इसका क्या मतलब होता है ल्यूकमिया का, इसका मतलब होता है increase in white blood cells, ठीक है। इसका मतलब होता है increase in white blood cells. Leukaemia, leukopenia दोनों का मतलब याद रखिए। ल्यूकमिया का मतलब होता है increase in white blood cells और ल्यूकोपेनिया का मतलब होता है decrease in white blood cells, ठीक है, समझ में आ गया। अच्छा, एक और देख लीजिए, हमारा जो है टारगेट WBCS 2023 का एक ऑनलाइन कोर्स अभी भी चल रहा है, that is Eklavya batch. Eklavya batch এটা হচ্ছে তোমার, তোমাদের বাংলা ভার্সনে যারা WBCS পড়ছো, WBCS যাদের টার্গেট আছে টু, 2023, তারা অনলাইন কোর্সে জয়েন করে নাও একলব্য ব্যাচের। আর এইটা হচ্ছে তোমার ফোন নাম্বার, এই ফোন নাম্বারে কন্ট্যাক্ট করে তোমরা ডিটেলস পেয়ে যাবে। আর EduPoint অ্যাপটাকে তোমাদের ডাউনলোড করে নিতে হবে, ঠিক আছে। अच्छा, नेक्स्ट चलते हैं थोड़ा सा ब्लड रिलेटेड डिसऑर्डर्स और डिजीज में देख लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है। तो विटामिन के डिफिशियंसी देखिए, फर्स्ट जो हमारा सबसे इंपॉर्टेंट है that is vitamin K deficiency. Vitamin K deficiency से क्या होता है, ब्लीडिंग कभी स्टॉप नहीं होता है। अगर के, विटामिन के अगर आपके बॉडी में सही मात्रा में नहीं है, it's not in the correct proportion, then what will happen, you can't stop bleeding. Okay, one can't stop bleeding if vitamin K deficiency occurs, ठीक है, ये समझ में आ गया है। थैलासेमिया, थैलासेमिया क्या है? Thalassemia is also a blood related is, uh, disease. It's inherited, it's pass from parents to children through genes. देखिए जीन्स के द्वारा ये जो है, ये जो है पेरेंट्स टू, uh, डॉटर या सन जाता है, और ये क्या है, ऑब्वियसली समझ में आ रहा है, that is inherited, inherited, ठीक है। तो when the body doesn't make enough of the protein called haemoglobin, अच्छा हीमोग्लोबिन जब बॉडी नहीं बनाता है, बना एनफ नहीं बनाता, तब क्या होता है, जो रेड ब्लड सेल्स का जो पार्ट है वो इम्पोर्टेंट पार्ट है, तो वो भी नहीं बनता है। That's why क्या होता है, ये रेड ब्लड सेल्स बनना बंद हो जाता है, रेड ब्लड सेल्स ही नहीं बनता है, तो ये फंक्शंस प्रॉपरली फंक्शंस भी नहीं करते हैं और बहुत ही कम टाइम के लिए जीते हैं और नेक्स्ट होते भी नहीं है, ठीक है, कम होते हैं, ठीक है, समझ में आ गया। तो this is thalassemia, इसे इनहेरिटेड डिजीज, ये याद रखिएगा बस। सिकल सेल डिजीज देख लीजिए, sickle cell disease is also inherited red blood cells disease या डिसऑर्डर। यहाँ पर क्या होता है, जो सेल है, समझ लीजिए ये हमारा सेल है, ये सब सेल है हमारा आरबीसी, ठीक है, ये हमारा, एक मिनट देख लीजिए, ये हमारा क्या है, आरबीसी है, रेड ब्लड सेल्स है, एरिथ्रोसाइट है, समझ में आ गया, समझ में आ गया, ये है एरिथ्रोसाइट। अब क्या होता है, सिकल सेल में क्या होता है, सिकल सेल में क्या होता है, ये ऐसा हो जाता है, ठीक है, ये ऐसा हो जाता है, ये वाला जो शेप है ये ऐसा नहीं रहता है, ये सी शेप का हो जाता है, सी शेप का हो जाता है, ठीक है, ये सी शेप का हो जाता है, तो इसको हम बोलेंगे सिकल सेल सिकल सेल, ठीक है, इसको हम बोलते हैं सिकल सेल और वहीं से आया है सिकल सेल डिजीज। समझ में आ गया? समझ में आ गया? दोनों में क्या अंतर है समझ में आ गया ना? अच्छा, नेक्स्ट जो है होता है वो है एनीमिया। ये देखिए ये क्या है, रेड ब्लड सेल्स की डेफिशिएंसी में हो सकता है। इसमें क्या होता है, बहुत ज़्यादा वीक और बहुत ज़्यादा पैला, मतलब कि हमारा जो मुंह है that is becomes पेल, तो पेल हो जाता है और बहुत ज़्यादा वीकनेस का भी फील होता है। ये एनीमिया अगर किसी को हो जाए तो number of red blood cells जब कम होता है तब हम उसको बोलते हैं एनीमिया, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट देखिए थ्रोम्बोसाइटोसिस। थ्रोम्बोसाइटोसिस, थ्रोम्बोसाइटोसिस इज जब हमारा प्लेटलेट्स जो है, प्लेटलेट्स जो है that is over produced, platelets are over produced then we called it thrombocytosis. समझ में आ गया? तो ये क्या क्या इसमें हो सकता है, ब्लड क्लॉटिंग एंड ब्लीडिंग, ये दोनों ही इसमें पॉसिबल है। ब्लड क्लॉटिंग एंड ब्लीडिंग यहाँ पर हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है पर्नीशियस एनीमिया। तो विटामिन बी ट्वेल्व के एब्सेंस में, विटामिन बी ट्वेल्व के डेफिशिएंसी में पर्नीशियस एनीमिया होता है। और ये जो है इसमें क्या होता है, स्टमक लाइनिंग वो वीक हो जाता है, ऑटो इम्यून कंडीशंस ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। ऑटो इम्यून कंडीशन मतलब कि खुद के शरीर को खुद नुकसान पहुंचाना, खुद के शरीर के ऑर्गन ने आपको ही नुकसान पहुंचा दिया, that is called auto immune condition. तो ये विटामिन बी ट्वेल्व के आ, इसमें होता है, डेफिशिएंसी में होता है, या याद रखिए पर्नीशियस एनीमिया। अच्छा, नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट जो है देखिए एक और क्वेश्चन है, मल्टीपल माइलोमा। मल्टीपल माइलोमा क्या होता है? मल्टीपल माइलोमा होता है एक टाइप का ब्लड कैंसर। देख लीजिए एक टाइप का ब्लड कैंसर है ये। और क्या है, ब्लड सेल्स जो प्लाज्मा सेल जिसको कहते हैं, ये मैलिग्नेंट हो जाता है, ठीक है, ये मैलिग्नेंट हो जाता है, ये बहुत ज़्यादा एक्सप्रेसिव हो जाता है, ठीक है। प्लाज्मा सेल जो है that becomes very expressive, ठीक है। तो as a result the cell of plasma start multiplying and release damaging substance that may cause organ damage, ठीक है। तो प्लाज्मा का जो सेल्स है वो मल्टीप्लाई करने लगता है और डैमेज डैमेजिंग सब्सटेंस को बाहर निकाल देता है और वो क्या करता है, ऑर्गन को डैमेज कर देता है। समझ में आ गया मल्टीपल माइलोमा। तो ये क्या है, एक टाइप का ब्लड सेल्स है जहाँ पर जो जो प्रॉब्लम है वो है प्लाज्मा सेल्स जो है वो बहुत ज़्यादा मैलिग्नेंट हो गया है, यही इसका प्रॉब्लम है। अच्छा, हेमोफीलिया क्या है? हीमोफीलिया है और in inherited bleeding disorder, inherited bleeding disorder जहाँ पर ब्लड क्लॉट ही नहीं होता, ब्लड क्लॉट ही नहीं होता है, this is a haemophilia, haemophilia, ठीक है, समझ में आ गया।
अच्छा, गोरखा शक्ति बोलकर हमारा एक WBP online का नेपाली बैच का कोर्स आया है, वहाँ पर आप लोग रजिस्टर कर लीजिए constable, lady constable and sub inspector में। और यहाँ पर लाइव क्लासेस होंगे, रिकॉर्डेड क्लासेस होंगे, प्रैक्टिसेस क्लासेस होंगे, और क्या होगा, पीडीएफ बुक्स आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये, अ, इसमें आप ज्वाइन कर लीजिए। इसका भी जो प्राइस है बहुत ज़्यादा रीजनेबल है, 1499 है, और EDUPOINT ऐप को आप डाउनलोड कर लीजिए। अच्छा, question number 10, non nucleated cells आ, जिसमें न्यूक्लियस नहीं होता है वो सेल कौन से हैं? हमें पता है हर एक सेल में, हर एक सेल में न्यूक्लियस होता है, वो चाहे प्लांट हो या चाहे एनिमल हो, हर एक के सेल्स में न्यूक्लियस होता है, पर इसके सेल में, इसके सेल में न्यूक्लियस नहीं है। This is, this is what, this is erythrotype, erythrocytes, ठीक है, एरिथ्रोसाइट्स जहाँ पर, अ, जो सेल्स है उसके कोई न्यूक्लियस नहीं है। अच्छा ठीक है, समझ में आ गया। Cells that produces antibodies in body, cells that produces antibodies in body is beta cells of lymphocytes, beta cells of lymphocytes, okay, या B cells of lymphocytes. देखिए अब इसका काम क्या है, बी लिम्फोसाइट्स क्या करते हैं, produces antibody in immune system. आपके इम्यून सिस्टम में बहुत ज़्यादा एंटीबॉडी प्रोड्यूस कर लेगा ताकि आप, अ, बाहर से अगर कुछ आए अनफेवरेबल कंडीशन तो आप उससे फाइट कर पाओ, ठीक है। तो टी सेल्स क्या, टी सेल्स क्या है, इसको रिकॉग्नाइज करता है और इन्फेक्शन को रिकॉग्नाइज करते हुए उसको वहाँ से हटा देता है, वहाँ से जड़ फेंकता है। This is the T cells. और नेचुरल किलर, अ, सेल्स क्या है, नेचुरल किलर्स हैं, वो क्या करते हैं, अटैकिंग, किलिंग पैथोजेंस, ये सब के, अ, वो है, ये सब का रिस्पॉन्सिबिलिटी इसके अंदर है, नेचुरल किलर सेल्स, ठीक है। अटैक करते हैं और किलिंग करते हैं किसको, पैथोजेंस को। It will kill, it also kills cancerous cells, कितना भी कैंसरस सेल हो जाए ये इसको किल कर देते हैं, जैसे नेचुरल किलर सेल्स। अच्छा देखिए, fighter cell of the body, fighter cell is, we also know, we, uh, commonly know that leucocytes is the fighter cell of the body, ठीक है, fighter cell of the body is leucocytes. अच्छा देखिए, बैंक का ऑनलाइन फाउंडेशन कोर्स देख लीजिए, बैंक का ऑनलाइन फाउंडेशन कोर्स देख लीजिए, जहाँ पर फीस रुपीस 999 है ओनली, और इसका जो वैलिडिटी है ये वैलिडिटी आपको कहीं नहीं मिलेगा, that is still going to job. ये आपको हर एक मतलब कि, अ, गोइंग टू जॉब मतलब कि जॉब में, अ, जब तक नहीं जाएँगे तब, तब आप, तब तक आपको ये वाला कोर्सेज मिलता रहेगा। आपको जो चाहे I B P S, S B I, R B I कुछ भी आपको पढ़ना है आप रजिस्टर कर सकते हैं ये वाले नंबर पर।
अच्छा, अब नेक्स्ट टॉपिक जो है that is different types of white blood cells. Different types of white blood cells क्या होगा? Different types of white blood cells, that is first देख लीजिए ईसिनोफिल, ईसिनोफिल्स, ठीक है। इसका मतलब क्या है ईसिनोफिल्स का? ये क्या करता है, पैरासाइट्स, वर्टिब्रेट्स के पैरासाइट्स को इन्फेक्शन से मुक्त करता है, ठीक है। और क्या करता है, एलर्जी और अस्थमा को कंट्रोल में रखता है, एलर्जी और अस्थमा को कंट्रोल में रखता है और इन्फेक्शन से, इन्फेक्शंस, पैरासाइट्स के इन्फेक्शन और वर्टिब्रेट से ये कम्बैट करता है, ठीक है। वैसोफिल्स क्या है? वैसोफिल्स है vital role, play vital role in mounting a non specific immune restem, response to pathogens और allergic reaction by releasing histamine and dilating the blood vessels. तो बेसोफिल्स जो है वो non specific immune response to pathogens को ये बढ़ाना चाह रहा है, इसीलिए हिस्टामाइन का ये रिलीज कर देता है, ठीक है। समझ में आ गया। न्यूट्रोफिल्स, न्यूट्रोफिल्स क्या है? ये first cell of human immune system का जो कि इन्वेडर से रिस्पॉन्ड किया था जस्ट एज अ बैक्टीरिया और अ वायरस, ठीक है। अच्छा चलो यहाँ पर ही मेरा जो क्लास है वो ख़त्म मैं कर दूँगी। अगर आपको कोई डाउट है, कहीं भी डाउट है, आप लोग कमेंट में प्लीज़ लिखिए, प्लीज़ लिखिए। अगर आप लोग कमेंट में लिखेंगे तो मैं आपको समझाने के लिए फिर से तैयार हूँ, ठीक है। अब देखिए, अब देखिए B lymphocytes produces antibodies in immune system, ठीक है। T lymphocytes helps to recognise and remove the infection causing pathogens. दोनों में देखिए थोड़ा सा डिफरेंस है। ये एंटीबॉडी प्रोड्यूस कर रहा है, only produces antibodies, that is B lymphocytes, और उसको रिकॉग्नाइज करना और उसको इन्फेक्शन कॉजिंग पैथोजेंस के ऊपर डालना, ठीक है, this is the work of T lymphocytes, T lymphocytes, समझ में आ गया। और नेचुरल किलर सेल्स क्या है? Those which are responsible for attacking and killing the pathogens is called the, uh, cancerous cell. समझ में आ गया? समझ में आ गया होगा, ठीक है।
अच्छा, यहाँ पर जो, अ, मेरा जो क्लास है यहाँ पर मैं एक बार ख़त्म कर दूंगी, और उससे पहले, उससे पहले आप जरा झटाझट मुझे ये जो क्वेश्चंस मैंने यहाँ पर लिखे हैं उसके सारे के आंसर एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। चलिए, अच्छा, फर्स्ट क्वेश्चन जो है, blood fails to clot while flowing blood vessels because of the presence of heparin. ठीक है, आप लोग लिख लीजिए, नोट कर लीजिए, ये जो मैंने सारे क्वेश्चंस दिए यहाँ से ही क्वेश्चंस आएंगे। ठीक है, तो blood fails to clot while flowing in blood vessels because of the presence of heparin. ठीक है, group, uh, blood groups were discovered by obviously Landsteiner. Next question, which among the following blood protein regulates the um, amount of water in blood, that is albumin. Albumin. Question number 5. Question number 5, blood plasma which or, uh, or which among the following removed is called serum, that is fibrinogen. Fibrinogen. अच्छा, next question. Next question जो है that is blood plasma with which among the following remove the, uh, remove is called blood serum. Fibrinogen को अगर ब्लड प्लाज्मा से आप निकाल दीजिए तो वो क्या हो जाएगा, सीरम बन जाएगा। ठीक है, अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in which organ RBC are selectively destroyed and recycled by macrophages. तो spleen is the correct answer. ठीक है, spleen is the correct answer, spleen is the correct answer. और, अ, एम्ब्रायो का क्या होता है, लीवर से आरबीसी प्रोड्यूस्ड होता है, जैसे, अ, लीवर से प्रोड्यूस्ड होता है, और क्या होता है, एडल्ट का बोन मैरो से प्रोड्यूस होता है। समझ में आ गया, ब्लो बोन मैरो से एडल्ट का प्लस, अ, होता है पॉसिबल। अच्छा, लाइफ स्पैन क्या है एरिथ्रोसाइट का, that is RBC का क्या है, 20 डेज टू twenty one twenty days. Leucocyte का क्या है, 5 टू 20 डेज, और थ्रोम्बोसाइट का क्या है, 3 टू 5 डेज। समझ में आ गया। The count of white blood cells in the bo-, human body approximately 5,000 to 10,000. याद रखिए। What are the main functions of the blood? That is transportation, rotation, regulation, everything. Okay, all of the above is the answer. ठीक है, next है leukopenia is normal decrease, abnormal decrease in walkness in white blood cells. Def-, decrease in, uh, white blood cells जब होगा तो उसको हम बोलेंगे ल्यूकोपेनिया। ठीक है, अच्छा देखिए विटामिन सारा जो मैंने यहाँ पर डिसऑर्डर और डिजीज़ है वो मैंने सारे ब्लड के यहाँ पर डिस्कस कर दिए, एक बार अच्छे से देख लीजिए सारे डिजीज़ को। यहाँ से क्वेश्चन आते हैं, छोटे छोटे क्वेश्चन आ जाएंगे। तो पर्निशियस एनीमिया जो है वो किसके डेफिशिएंसी में होता है, तो आपको बोलना पड़ेगा कि बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी में। थ्रोम्बोसाइटोसिस किसको कहते हैं, तो हम बोलना पड़ेगा कि प्लेटलेट्स के डिसऑर्डर को, प्लेटलेट्स अगर ओवर प्रोड्यूस हो गया, ज़्यादा हो गया प्लेटलेट्स, अब हम उसको बोलेंगे थ्रोम्बोसाइटोसिस। ठीक है, सिकल सेल एनीमिया क्या होता है, जब वो जो सेल जो होता है वो सी शेप का हो जाता है, सिकल शेप का हो जाता है, तब उसको बोलते हैं सिकल सेल एनीमिया। अच्छा, थैलेसीमिया क्या होता है, थैलेसीमिया इनहेरिटेड है और वो क्या होता है, जब हीमोग्लोबिन एबनॉर्मल हीमोग्लोबिन प्रोड्यूस होता है तब क्या होता है, जो आरबीसीज है वो ज़्यादा दिन तक जी नहीं पाते हैं, जो उनका स्टैंडर्ड टाइम है लाइफ स्पैन का वो नहीं रहता है, उसे कम रहता है, इसीलिए इसको ये बहुत ज़्यादा चिंता की बात है थैलेसीमिया। अच्छा, समझ में आ गया। अच्छा, मल्टीपल माइलोमा क्या है? मल्टीपल माइलोमा है blood cancer, is a type of blood cancer in human blood cell, okay, known as plasma cell. तो ब्लड सेल के अंदर जो भी रहता है uh, उसको अगर हम डिवाइड कर ले तो प्लाज्मा निकलेगा। uh, तो प्लाज्मा सेल्स जो है उसमें अग, उसमें अगर मैलिग्नेंट हो जाता है, प्लाज्मा सेल जब मैलिग्नेंट हो जाता है मतलब बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा फैल जाता है, हम उसको बोलते हैं माइलोमा, ठीक है, माइलोमा हम बोलते हैं, ठीक है। अच्छा, हीमोफीलिया क्या है? हीमोफीलिया है कि एक इनहेरिटेड ब्लीडिंग डिसऑर्डर है जहाँ पर जो ब्लड है वो कभी प्रॉपरली क्लॉट नहीं करता है, कभी प्रॉपरली क्लॉट नहीं करता है। देखिए नॉन न्यूक्लिएटेड सेल्स आर कौन सा है, हम मैंने पहले ही बोल दिया कि erythrocyte is a non nucleated cells, ठीक है। Cells that produces antibody in the body is B cells of lymphocytes. B cells of lymphocytes always produces antibody in the body. अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, fighter cells of the body is erythrocytes, leukocytes, thrombocytes and none of this. तो इसका आंसर होगा फाइटर सेल्स जो है वो है ल्यूकोसाइट्स, ठीक है, leukocytes, fighter cell is the leukocyte. समझ में आ गया? तो हम अपना ये जो है यहीं पर स्टॉप करते हैं, इस वीडियो को यहीं पर स्टॉप करते हैं। आप लोग इस वीडियो को देखिए, अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस सेशन को शेयर कीजिए आपके सारे दोस्तों में, ताकि वो भी हमारे सेशन से जुड़ पाए, ठीक है। Thank you students, have a nice day.